कल्योग के लच्छन देखलो नहीं तो पच्ताओगे कुटोम कम हुआ, संबंध कम हुए, नीन्द कम हुई, बाल कम हुए, प्रेम कम हुआ, कपड़ी कम हुए, सर्म कम हुए, लाज लज्जा कम हुए मर्यदा कम हुए, बच्चे कम हुए, घर में खाना कम हुआ, पुस्तक वाचन कम हुआ, भाई भाई प्रेम कम हुआ, चलना कम हुआ, खुराग कम हुआ, घी मक्खन कम हुआ, तामवे पीतल के बरतन कम हुए, सूख चैन कम हुआ, मेहमान कम हुए, सत्य कम हुआ, मन मिलाप कम हुआ, समर्पन कम हुआ, संतान को दोश न दे, बालक या बालिका को इंग्लिश मेडियम में पढ़ाया अंग्रेजी बोलना सिखाया, बर्थडे और मैरिज, एनिवर्शरी जैसे जीवन के सुप्रशंगों को अंग्रेजी कल्चर की अनुसार जीने को ही स्रेष्ट मान कर माता पीता को मम्मा और डेट कहना शिखाया जब अंग्रेजी कल्चर से परिपूर्ण बालक या बालिका बड़ा होकर आपको समय नहीं देता, आपकी भावनाओं को नहीं समझता आपको तोच्वान कर जुबान लड़ाता है और आपको बच्चों में कोई संसकार नजर नहीं आता है तब घर के वतावरन को गमगीन किये बिना या शंतान को दोस्त दिये बिना कहीं एकांद में जाकर रोले क्योंकि पुत्र या पुत्री की पहली वर्ष गाट से ही भारतिय संसकारों के बजाए केक कैसे काटा जाता है सिखाने वाले आप ही हैं हवन कुंड में आखूती कैसे डाली जाए मंदिर मंत्र पूजा पाट आदर सतकार के संसकार देने के बदले केवल फर्राटे दारंग रेजी बोलने को ही अपनी सांच समझने वाले आप बच्चा जब पहले बार घर से बाहर निकला तो उसे प्रनाम आश्रिवात के बदले बाई-बाई कहना सिखाने वाले आप परिच्छा देने जाते समय इस्ट देवबडों के पैर छुने के बदले बेश्ट अफलक कहकर परिच्छा भवन तक छोड़ने वाले आप बालक या बालिका के शफल होने पर घर में परिवार के साथ बैठ कर खुसिया मनाने के बदले होटल में पार्टी मनाने की प्रथा को बढ़ावा देने वाले आप बालक या बालिका के विवाह के पस्चात धार्मिक अस्थल को भेजने से पहले हनीमुन के लिए फॉरेन टुरिष्ट श्पॉर्ट भेजनी की तयारी करने वाले आप ऐसी ही धेर सारी अंग्रेजी कल्चर्श को अपने जाने अंजानों स्विकार कर लिया है आप तो बड़े बुजुर्गों और स्रिष्टों के पेर छूने में भी शर्माती है गलती किसकी मात्र आपकी मा बापकी अंग्रेजी इंटरनेशनल भासा है इससे सीखना है इसकी संस्कृती को जीवन में उतारना नहीं है मानों तो ठीक नहीं तो भगवान ने जिन्दगी दी है चल रही है चलती रहेगी आने वाली जनरेशन बहुत ही घातक शिद्ध होने वाली है हमारी संस्कृती और शब्यता वीलूप तो होती जा रही है बच्चे संसकार हीन होते जा रहे है और इसमें मैं भी हूँ अंग्रेजी संभ्यता को अपना रहे सोच कर वीचार कर अपने और अपने बच्चे परिवार शमा संस्कृती और देश को बचाने का प्रयास करें हिंदी हमारी राष्ट्य और मात्रिभासा है इसको बढ़ावा दे बच्चों को जागरुख करें ताकि वो हमारी शंस्कृती और शब्यता से जुड़कर गौरव साली महशूस करें धन्यों